देश का सबसे बड़ा नटवरलाल कहा जाने वाला राशिद नसीम हजारों करोड रुपए का फर्जीवाडा करने वाला राशिद नसीम रियल स्टेज कंपनी शाइन सिटी का चीफ मैनेजिंग डारेक्टर राशिद नसीम मेहनतकश लोगों के खून पसीने की कमाई को पानी की तरह बहा कर खुद राजाओं महराजाओं जैसी जिन्दगी बिताने वाले राशिद नसीम को कब भारत वापस लेकर आया जाएगा ये सवाल हर पीडित की जुबान पर है इसके एक प्रीमियम स्वीट रूम छे सुपीयर स्वीट रूम गाडन पीउस एक एक्जेक्टिव स्वीट रूम और सेवन टेलिंग ये साल बर के लिए होता था जिसमें लगभग 6 करोण अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर ये राशिद नसीन है कौन लाखों लोगों की जमापूंजी पर डांका डालने वाला राशिद नसीन हर रोज अकेले अपने खाने ठहरने सेक्यूरिटी वकारों के किराये पर 50 लाख रुपए से ज्यारा खा खर्च करता है हर साल खुद पर तकरीबन 2 अरब रुपए खर्च करता है जानकारी के मुताबिक ये नटवरलाल चार साल पहले हर रोज 17,000 रुपए खुद के पानी पीने पर खर्च करता था आनी की बोटल ये पीटे थे राशे नजीम वो उस बोटल का रेट जो है 17,000 रुपए एक बोटल होता था दिंबर में 10 बोटल का इस्तेमाल हो रहा है और लगबग ये 62 लाग के आसपास का जो है जो है जो है पंडिचर आता है ये साल बर का है इसके पास लगबग में जब रहे या इंडिया में जब रहे तो इनके पास 10 परसन की सिकूर्टी रहती थी पर परसन 30,000 रुपए का चार्जर बिता था और इसमें जो है साल बर के लिए लगबग लगबग 10 करोण 95 लाग रुपए का जो है ये चार्जर ये सब वो रकम है जिसके बारे में EDJC जांच एजिंसियों को जानकारी दे कर उनके डॉक्यूमेंट सौपे गए हैं आशंका है कि इसके अलावा भी वह हर दिन खुद पर लाखो रुपए खर्च करता होगा देश की तीन चौथाई आबादी महिने भर में जितने पैसे नहीं कमाती होगी राशिद नसीम उससे ज्यादा का पानी एक दिन में पी जाता था राशिद नसीम की कमपनी शाइन सिटी पर 66,000 करोड रुपए के फर्जी वाड़े का आरोप है कमपनी के खिलाफ देश भर में 3000 से ज्यादा FIR दर्ज है